नमस्कार दोस्तों, इस video में हम डिस्कस करेंगे कि ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ग्लिमीप्रेक्स एक ब्रांड नेम है। ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन ग्लिमेपिराइड होता है। ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट एक एम जी, दो एम जी, 3 mg व 4 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट का उपयोग टाइप टू डायबिटीज में ब्लड शुगर के लेवल को नियंत्रण में करने के लिए किया जाता है। ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेवल को कम करती है। शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वजह से किडनी डैमेज हो सकती है, आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है और शरीर की नसें डैमेज हो सकती है। इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल एक सौ चालीस से कम होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल एक सौ चालीस से लेकर दो सौ के बीच में है तो वह व्यक्ति प्री डायबिटिक स्टेज पर है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंत्रण में किया जा सकता है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज और लाइफस्टाइल व खान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल दो सौ से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डायबिटीज की समस्या है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे दस्त होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, वजन का बढ़ना, पेट में दर्द होना और सिरदर्द होना आदि साइड इफेक्ट्स ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट की वजह से शरीर का ब्लड शुगर लेवल बहुत ज़्यादा कम भी हो सकता है। इसलिए ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा कम होने से बचने के लिए आपको ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेड्यूल पर खाने का सेवन करना चाहिए। ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट की वजह से एलर्जिक रिएक्शन भी हो सकता है। यदि आपको ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुंह, गले, होठों या त्वचा पर सूजन, त्वचा पर खुजली, त्वचा पर रैशेस या एकदम से बुखार होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण एलर्जिक रिएक्शन के हो सकते हैं और एलर्जिक रिएक्शन होने पर तुरंत मेडिकल treatment की आवश्यकता होती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को सुबह ब्रेकफास्ट के समय खाना खाते समय बीच में लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में Glimiprex 1 mg Tablet या Glimiprex 2 mg Tablet को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह देते हैं। ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए। ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेवल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है, इसलिए आपको ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट के साथ-साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। चिंता व तनाव से बचना चाहिए, पर्याप्त मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप वन डायबिटीज होने पर, कोई सर्जरी होने पर, डायबिटिक कोमा होने पर और डायबिटिक कीटोसिस होने पर ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं में ब्लड शुगर के लेवल को नियंत्रण में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ग्लिमीप्रेक्स टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।